नमस्ते दोस्तों, मैं प्राध्यापक बहिरम देवेंद्र, महाराजा जीवाजी राव शिंदे महाविद्यालय श्रीगोंदा हिंदी विभाग, आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग जिस कविता का पाठ पढ़ने वाले हैं उस कविता का शीर्षक है Eklavy Se Sanwad. दोस्तों, हिंदी के समकालीन कवियों में अनुज लुगुन का स्थान महत्वपूर्ण है। अनुज लुगुन की Eklavy Se Sanwad यह सुप्रसिद्ध कविता है। अनुज लुगुन विशेष रूप से झारखंड के रहने वाले और बिहार के केंद्रीय विश्वविद्यालय में अध्यापक के रूप में काम कर रहे हैं, लेकिन वह अपने मिट्टी से इतने जुड़े हैं कि उन्होंने अपने आदिवासी समाज के समाज का लेखा जोखा हमारे सम्मुख रखा है। समकालीन कवियों में अनुज लुगुन का स्थान महत्वपूर्ण है। आदिवासी आदिवासी विमर्श को आगे ले जाने वाले कवियों में अनुज लुगुन महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहे हैं। अनुज लुगुन को हिंदी साहित्य का महत्वपूर्ण पुरस्कार भारत भूषण अग्रवाल पुरस्कार प्राप्त है। अनुज लुगुन के प्रसिद्ध काव्य संग्रह है अघोषित उलगुलान, Eklavy Se Sanwad, औरत की प्रतीक्षा में चांद, गुलामगिरी, तुम अगर आओ, महुए चुनता, वसंत के बारे में कविता, महुआई गंध आदि काव्य संग्रह उनके प्रसिद्ध है। दोस्तों, आज हम लोग अनुज लुगुन की Eklavy Se Sanwad इस कविता का पाठ करेंगे। इस कविता में अनुज लुगुन ने एकलव्य से अनेक सवाल किए हैं। उसी के साथ साथ आदिवासी जनजीवन में जो आदिवासियों का शक्ति स्थान है, उनका प्रबल पक्ष है, उसकी ओर भी ध्यान दिया है। आदिवासियों की अनेक समस्या है, विस्थापन की समस्या है, जल जमीन जंगल के जंगल में रहने वाले ये लोग प्रकृति के साथ अपनी संस्कृति में संस्कृति को बचाते यह लोग जिन्होंने प्रकृति को सुरक्षित रखा, उन्हीं लोगों का अस्तित्व आज असुरक्षित है। इस भाव को अनुज लुगुन ने बहुत सुंदर तरीके से हमारे सामने प्रस्तुत किया है। देखते हैं हम लोग कविता का प्रथम भाग। कवि कहते हैं कि घुमंतु जीवन जीते, घुमंतु जीवन जीते, उनका जत्था आ पहुंचा था घने जंगलों के बीच, घने जंगलों के बीच, तेज बहती अनाम पहाड़ी नदी के पास और उस पार की कौतूहलता में कुछ लोग नदी पार कर गए थे और कुछ इधर ही रह गए थे। तेज प्रवाह के समक्ष अक्षम तब तीर छोड़े गए थे, उस पार से इस पार आखिरी विदाई के सरकंडों में आग लगाकर, आखिरी विदाई के सरकंडों में आग लगाकर और एक समुदाय बढ़ गया था, और एक समुदाय बढ़ गया था। नदी के दोनों ओर चट्टानों से थपेड़े खाती, उस अनाम नदी की लहरों के साथ बहता चला गया उनका जीवन। उस अनाम नदी की लहरों के साथ बहता चला गया उनका जीवन, जो कभी लहरों के स्पर्श से झूमती, जो कभी लहरों के स्पर्श से झूमती, जंगली शाखों की तरह झूम उठता था, जंगली शाखों की तरह झूम उठता था, तो कभी बाढ़ में पस्त वृक्षों की तरह सुस्त होता था, तो कभी बाढ़ में पस्त वृक्षों की तरह सुस्त होता था, पर पानी के उतर जाने के बाद मजबूती से फिर खड़ा हो जाता था। उनके जीवन में संगीत था। अनाम नदी के साथ सुर मिलाते पपीहे की तरह जीवन पल रहा था। एक पहाड़ के बाद दूसरे पहाड़ को लांघते और घने जंगल में सूखे पत्तों पर हुई अचानक चर्राहट से उनके हाथों में धनुष ऐसे ही तन उठती थी, उनके हाथों में धनुष ऐसे ही तन उठती थी। दोस्तों, कविता की इस प्रथम भाग में आदिवासी समाज अपना स्थल छोड़कर, अपना स्थान छोड़कर यहाँ वहाँ जंगलों में कैसे भटकता है, इसका भी वर्णन कवि ने किया है कि जत्था का जत्था आता है, समूह का समूह आता है, एक समूह नदी के पार जाता है और ऐसा आदिवासी समाज बिखर चुका है। जो आदिम निवासी है, जो इस पृथ्वी का सच्चा रक्षक है, प्रकृति के साथ वह रहता है, जीता है, वही आदिवासी इसी प्रकार विस्थापित होता रहता है। वो कहते हैं कि जंगलों में वो कैसे रहता है, जैसे पपीहे का, पपीहे की आवाज है, पक्षियों की आवाज है, नदी का कलरव है, पत्तों की सरसराहट है, और थोड़ी सी सरसराहट होने पर वह अपना धनुष तान देता है। ऐसा है आदिवासी और ऐसा है आदिवासी जीवन। इसका वर्णन कविता के प्रथम भाग में कवि ने किया है। कविता के दूसरे भाग में कवि ने शिकार का वर्णन करते हुए कहा है, हवा के हल्के झोंकों से, हवा के हल्के झोंकों से हिले पत्तों की दरार से तुमने देख लिया था मदरा मुंडा झुरमुटों में छिपे बाघ को, और हवा के गुजर जाने के बाद पत्तों की पुनस्थिति से पहले ही उस दरार से गुजरे तुम्हारे सदे तीर से बाघ का शिकार किया था। तुम्हारे सदे तीर ने बाघ का शिकार किया था और तुम हुर्रा उठे थे। जोवार शिकारी बोंगा जोवार, तुम्हारे शिकार को देख एंदेल और उनकी सहेलियां हंडिया का रस तैयार करते हुए आज भी गाती है, आज भी गाती है तुम्हारे सागर स्वागत में गीत। संदेश संदेरा कोड़ा को कपी जिलिब जिलिबा, संदेरा कोड़ा को कपी जिलिब जिलिबा, तब भी तुम्हारे हाथों धनुष ऐसे ही तनी थी, तब भी तुम्हारे हाथों धनुष ऐसे ही तनी थी। दोस्तों, कविता के प्रथम भाग में आदिवासी कैसे विस्थापित होते हैं, जंगलों में कैसे रहते हैं, इसका वर्णन कवि ने किया है। और आगे कवि कहते हैं, है तुम्हें पता है कि जब आदिवासी शिकार करता है तो कैसे करता है? पत्तों की सरसराहट को वह समझ लेता है और बाघ का शिकार करता है। इसका बहुत ही सुंदर वर्णन कवि ने यहां पर किया है। कविता के तीसरे भाग में कवि ने बहुत सुंदर वर्णन किया है। कवि पहले भाग में आदिवासियों की विस्थापन की समस्या लेकर आता है, दूसरे भाग में आदिवासियों का शिकार का हुनर दर्शाता है और तीसरे भाग में आदिवासियों के उज्ज्वलित इतिहास की ओर इंगित करते हुए कवि कहते हैं, अमावस के सागर में ओस से घूमते मचान के नीचे रक्षा डायन और चुड़ैलों के किस्सों के साथ खेत की रखवाली करते काड़े हाड़म, तुमने जंगल की निरवता को झंकरित करते नुगुरों के संगीत के अचानक उल्हाना को पहचान लिया था और चर्र चर्र की समूह ध्वनि की दिशा में कान लगाकर अंधेरे को चीरता अनुमान का सटीक तीर छोड़ा था और सागर में अति लघु भूखंड की तरह सनई की रोशनी में तुमने ढूंढ निकाला था अपने ही तीर को जो बरहे की छाती में जा धसा था, तब भी तुम्हारे हाथों छूटा तीर ऐसे ही तना था। क्या ही हुनर था जब डुम्बारी बुरु से सैकड़ों तीरों ने आग उगली थी और हाड़ मांस का झरहरा बदन बिरसा अपने अद्भुत हुनर से भगवान कहलाया। ऐसा ही हुनर था जब मुंडाओं ने बुरु इरगी के पहाड़ पर अपने स्वशासन का झंडा लहराया था, अपने स्वशासन का झंडा लहराया था। यहां पर कवि ने तीसरे भाग में आदिवासियों का संघर्ष, संघर्ष का उज्ज्वलित इतिहास आपके सामने रखा है। जिस, जिस इतिहास की चर्चा इतिहास में नहीं होती, वहां कवि ने अपनी उंगली रखी है। आदिवासियों की जल, जमीन और जंगल के लिए आद्य क्रांतिकारक बिरसा मुंडा ने आंदोलन किया। बिरसा मुंडा आदिवासियों के बापक है। उलगुलान आंदोलन उनका प्रसिद्ध है, लेकिन उस उलगुलान को वह न्याय नहीं मिला। कविता के चौथे भाग में कवि कहते हैं, कि जो कविता का शीर्षक है, Eklavy Se Sanwad, और वो एकलव्य से सीधी बात करते हुए बहुत सुंदर पद्धति से कवि ने संवाद किया है। हाँ एकलव्य, ऐसा ही हुनर था, ऐसा ही हुनर था जैसे तुम तीर चलाते रहे होंगे। द्रोण को अपना अंगूठा दान करने के बाद दो अंगुलियों और तर्जनी और मध्यमिका के बीच कमान में तीर फंसाकर, एकलव्य मैं तुम्हें नहीं जानता, एकलव्य मैं तुम्हें नहीं जानता और न ही तुम्हारा नाम, और न मैं जानता हूँ तुम्हारा कुर्सीनामा, न मैं जानता हूँ तुम्हारा कुर्सीनामा। कुर्सीनामा का अर्थ होता है अपनी वंशावली या अपने वंश का इतिहास। और नहीं मैं तुम्हारा नाम अंकित है, नहीं तुम्हारा नाम अंकित है मेरे गाँव की पत्थर गढ़ी पर, जिससे होकर मैं अपने परदादा तक पहुँच जाता हूँ। आदिवासी समाज में, आदिवासी समाज में अपने पुरखों की, हाँ, अगर किसी की मृत्यु हो जाती है, पिता की, दादा की, परदादा की, तो उनके नाम के पत्थर, पत्थर लगाए जाते हैं और उन पत्थरों को देखकर उन्हें याद किया जाता है। उसे पत्थर गढ़ी कहते हैं। आगे कवि कहते हैं, न मैं जानता हूँ तुम्हारा कुर्सीनामा और न ही तुम्हारा नाम अंकित है मेरे गाँव की पत्थर गढ़ी पर, जिससे होकर मैं अपने परदादा तक पहुँच जाता हूँ। लेकिन एकलव्य, मैंने तुम्हें देखा है, मैंने तुम्हें देखा है अपने परदादा और दादा की तीरंदाजी में, भाई और पिता की तीरंदाजी में, अपनी माँ और बहनों की तीरंदाजी में। हाँ एकलव्य, मैंने तुम्हें देखा है वहाँ से आगे जहाँ महाभारत में तुम्हारी कथा समाप्त होती है, जहाँ महाभारत में तुम्हारी कथा समाप्त होती है, वहाँ से मैंने तुम्हें देखा है, वहाँ से मैंने तुम्हें देखा है। इस प्रकार इस चौथे अंश में कवि ने कहा है, एकलव्य मुझे तुम्हारे इतिहास से कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन तुम्हारा अस्तित्व आदिवासियों की रग रग में है, हर आदिवासी की रग रग में है, क्योंकि मैंने तुम्हारे तीर चलाने का जो हुनर था वह मेरे दादा में देखा है, परदादा में देखा है, मेरे भाइयों में देखा है, माँ में देखा है, बहनों में देखा है। ये बात यहाँ पर कवि कहते हैं, यहाँ पर कवि कहते हैं। दोस्तों, कहने का मतलब यह है कि आदिवासी समाज को संघर्ष के लिए तैयार रहना है और उसे अपने उज्जवल इतिहास को ध्यान में रखना है। एकलव्य से संवाद किया है, एकलव्य मुझे तुम्हारी वंशावली से कुछ लेना देना नहीं है, तुम्हारा जो कर्तृत्व है, तुम्हारे धनुष चलाने का जो हुनर था, वह हुनर हमारे आदिवासियों में हमें दिखाई देता है। ये कवि कहना चाहते हैं। कविता के अंतिम भाग में कवि कहते हैं, एकलव्य मैंने तुम्हें देखा है तुम्हारे हुनर के साथ, एकलव्य, मुझे आगे की कथा मालूम नहीं, क्या तुम आए थे केवल अपनी तीरंदाजी के प्रदर्शन के लिए? गुरु द्रोण और अर्जुन के बीच, या फिर तुम्हारे पद चिन्ह भी खो गए मेरे पुरखों की तरह ही, जो जल जंगल जमीन के लिए अनवरत लिखते रहे। जहर बुझे तीर से रक्त रंजित शब्दहीन इतिहास, जहर बुझे तीर से रक्त रंजित शब्दहीन इतिहास। एकलव्य काश तुम आए होते, एकलव्य काश तुम आए होते महाभारत के युद्ध में अपने हुनर के साथ। एकलव्य काश तुम आए होते महाभारत के युद्ध में अपने हुनर के साथ। तब मैं विश्वास के साथ कह सकता था, तब मैं विश्वास के साथ कह सकता था, दादाजी ने तुमसे ही सीखा था तीरंदाजी का हुनर। दादाजी ने तुमसे ही सीखा था तीरंदाजी का हुनर। दो अंगुलियों के बीच कमान में तीर फंसाकर, दो अंगुलियों के बीच कमान में तीर फंसाकर। एकलव्य जब भी तुम आना, एकलव्य जब भी तुम आना, तीर धनुष के साथ ही आना। हां, किसी द्रोण को अपना गुरु न मानना, किसी द्रोण को अपना गुरु न मानना, वह छल करता है, वह छल करता है। हमारे गुरु तो है जंगल में विचरते शेर, बाघ, हिरन, बरहा और वृक्षों की छाल। हमारे गुरु तो है जंगल में विचरते शेर, बाघ, हिरन, बरहा और वृक्षों के छाल, जिनसे सीखते बतियाते हमारी सदी हुई कमान, जिनसे सीखते बतियाते हमारी सदी हुई कमान। किसी भी कुत्ते के मुंह में सौ तीर भरकर उसकी जुबान बंद कर सकती है। किसी भी कुत्ते के मुंह में सौ तीर भरकर उसकी जुबान बंद कर सकती है, उसकी जुबान बंद कर सकती है। एकलव्य के माध्यम से आदिवासी समाज को कहा है कि अरे एकलव्य, तुम्हारा इतिहास वह किसी काम का नहीं है। तुमने जो गलती की थी वह फिर से नहीं करना। अब हमें हमारी प्रकृति के लिए, हमारी संस्कृति के लिए, हमारे अस्तित्व के लिए जब भी आवाज उठानी पड़ेगी तब तुम्हें अपना तीर और धनुष उठाना पड़ेगा और सामना करना पड़ेगा उन लोगों का जिन लोगों ने तुम्हारे अस्तित्व को मिटाने की कोशिश की है, उनका सामना तुम्हें करना पड़ेगा। दोस्तों, हम लोगों ने आज देखा कि Eklavy Se Sanwad इस कविता में कवि ने पांचों भागों में अलग-अलग परिस्थितियों का वर्णन किया है। प्रथम भाग में विस्थापन की समस्या को वो लेकर आए हैं, किस प्रकार आदिवासी समुदाय विस्थापित होता रहता है, इस नदी से को पार कर कर अनाम नदियों में घूमता रहता है और उस समय उसका प्रकृति से संबंध कैसे आता है, वो प्रकृति के साथ कैसे घुल मिल गया है, उस संगीत का वर्णन वो करते हैं। दूसरे भाग में भी हम लोगों ने देखा कि उसका जो हुनर है शिकार करने का कैसा है और उसके हुनर की याद यहाँ पर कवि ने दिलाई है। क्यों दिलाई है? क्योंकि वह प्रकृति के साथ संबंध रखता है, जल, जमीन और जंगल से जुड़ा हुआ है। आज उसी आदिवासी समुदाय की परिस्थिति इतनी भयंकर है कि आज उन्हें विस्थापित होना पड़ रहा है। जिसने पर्यावरण की रक्षा की है, आज उसकी ही रक्षा करने वाला कोई नहीं है। ऐसे समय उसे अपना इतिहास याद होना आवश्यक है, यह कवि ने हमारे सम्मुख रखा है। उसी के साथ साथ तीसरे भाग में हम लोगों ने देखा कि वहां पर कवि हमें याद दिलाता है कि आदिवासी समुदाय का इतिहास जो है, विशेष रूप से बिरसा मुंडा की क्रांतिकारिता को यहां पर दर्शाया है। किस प्रकार बिरसा ने जल, जमीन, जंगल के लिए आंदोलन किया और अपना पूरा जीवन उसके लिए बिता दिया। दोस्तों, इस कविता का महत्वपूर्ण पहला मुद्दा हम लोग देखेंगे कि आदिवासी और प्रकृति का संबंध। आज हम सभी लोग जानते हैं आदिवासी समुदाय अलग-अलग भागों में विस्थापित हो गए हैं। वहां महानगरीय परिवेश बढ़ रहा है। आज उन्हें जंगल से निकाला जा रहा है। आज उनके अस्तित्व पर हमला किया गया है और यह हमला करने वाली बाजारवादी प्रवृत्ति है, व्यापारी प्रवृत्ति है। ग्लोबलाइजेशन के नाम पर, वैश्वीकरण के नाम पर आज आदिवासी बस्तियां उजड़ रही है। ऐसे में उनको अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए तीर धनुष उठाना पड़ेगा, यह भी बात कवि कहते हैं। कवि ने आगे बहुत सुंदर बात कही है। आदिवासी संस्कृति का वर्णन भी बहुत सुंदर किया है। वह अपने अपने काम में मस्त रहते हैं। शेर, चीते, पशु, पक्षी, इन सबसे उनका संबंध रहा है। और आदिवासी संस्कृति का एक नियम है कि वह किसी को तकलीफ नहीं देती, वह किसी पर पहले हमला नहीं करती, लेकिन, लेकिन जब उस पर हमला होता है तब उसे लड़ना पड़ता है। उस लड़ाई का वर्णन भी बहुत ही सुंदर बिरसा मुंडा के इतिहास द्वारा हमारे सम्मुख कवि ने रखा है। जल, जमीन और जंगल का ये संघर्ष आज भी जारी है।
आप सभी लोग कहोगे कि ये जल जमीन जंगल का संघर्ष क्या है? आज हम लोग पर्यावरण की मांग कर रहे हैं। आज पर्यावरण के लिए हम लोग कह रहे हैं कि पर्यावरण की रक्षा करो। अरे जो व्यक्ति पर्यावरण की रक्षा करने वाला समुदाय था, उसकी रक्षा आप लोग नहीं करते। जिसने पर्यावरण को सुरक्षित रखा था, उसके ओर हमारा ध्यान नहीं है। और आज हमारा समाज पर्यावरण रक्षा की बात करता है। कभी कभी ये भी बात मत भूलिए, जैसे पेड़ कट जाने से, जैसे पेड़ कट जाने से बारिश नहीं होती, वैसे आदिवासी समुदाय नष्ट हो जाने से हम लोगों को, हम लोगों को प्रकृति के रक्षक नहीं मिलेंगे। और समुदाय क्या होता है? और आज हम लोग समकालीन परिस्थितियों में देख रहे हैं कि सारे लोग प्रकृति की ओर लौटने की बात कर रहे हैं। बेचारे आदिवासियों ने क्या बिगाड़ा था? आज शहर बसते गए और आदिवासियों की बस्तियां उजड़ गई। ये सारे आदिवासी यहां वहां भटक रहे हैं। कोई शहरों में काम कर रहा है, कोई कहीं पर भी कह सकते हैं कि मेहनत मजदूरी करता हुआ यह आदिवासी दिखाई दे रहा है। लेकिन उसके ही स्थलों पर ये जो आक्रमण हुआ है, उस आक्रमण के खिलाफ आवाज उठाने के लिए एकलव्य को आना पड़ेगा, इसकी मांग भी कवि ने की है। क्योंकि आदिवासियों का इतिहास भी कैसे लिखा गया है, आदिवासियों का इतिहास भी कैसे लिखा गया है, इतिहास भी ऐसा लिखा गया है कि उस इतिहास में भी एकलव्य ने द्रोण को अंगूठा दे दिया। अरे जो उसका बलस्थान था, उसका अंगूठा लेने के बाद आप लोग उसे कहते हो कि युद्ध करो। कवि कहते हैं, कवि ने आखिरी बहुत सुंदर शब्द दिया है, एकलव्य तुम अपने तीर धनुष के साथ आना, लेकिन हे आदिवासी व्यक्ति, तुम्हें यह भी ध्यान में रखना होगा कि कभी किसी द्रोण को गुरु न मानना। यह सबसे बड़ी फटकार कवि ने यहां पर लगाई है। आदिवासी समाज का अस्तित्व का संघर्ष यहां पर कवि ने व्यक्त किया है। इस संघर्ष को आगे ले जाना होगा, नहीं तो वैश्वीकरण के जमाने में यह आदिवासी समूह, वैश्वीकरण के जमाने में यह आदिवासी समूह नष्ट हो जाएगा। इसीलिए Eklavy की याद करते हुए कवि Eklavy Se Sanwad करते हैं और आदिवासियों को सचेत करते हैं कि कभी भी अपने शक्ति को किसी के सामने दान मत कर देना। गुरु दक्षिणा अंगूठे के दी थी, अब हमारे आदिवासी भाइयों को, समुदाय वालों को अब किसी को अंगूठा देने की जरूरत नहीं है। हमारे गुरु कौन है? आदिवासी संस्कृति का वर्णन भी बहुत सुंदर किया है। अरे हमारे गुरु वृक्ष है, संतों ने कह कर रखा है। हमारे गुरु कौन है? जंगल में विचरते शेर है।
बाघ है, पशु पक्षी है, पेड़ों की छाल है। अरे कितना बड़ा संदेश। प्रकृति पूजक ये आदिवासी समाज है। उस आदिवासी समाज की की नष्ट होने की जो बात यहाँ पर कवि ने की है और वहाँ पर आखिरी चेतावनी भी दी है कि है एकलव्य, हमें इतनी ताकत भी है कि हमने अगर हमारे प्रकृति को गुरु मानकर किसी से भी लड़ाई की तो किसी भी भौंकने वाले कुत्ते के मुँह में तीर में डाल सकता हूँ। यह सबसे तीव्र वेदना यहाँ पर कवि की है। यह वेदना है। सबसे पहले मैं ये भी कह दे दूँगा कि इसके पहले दलित कविताओं में इतना विद्रोह दिखाई देता था और हिंदी के आदिवासी बाकी के कवियों में भी आदिवासी संस्कृति का वर्णन है, लेकिन अनुज लुगुन युवा कवि है तो युवा कवि ने सीधा आह्वान दिया है कि कल उठकर संघर्ष की बारी आई तो हम लोग किसी की, किसी भी कुत्ते के मुँह में बाण चलाने की ताकत रखते हैं, संघर्ष करने की ताकत रखते हैं। यह कविता नष्ट होते हुए समुदायों को प्रेरणा देती है, युवकों को प्रेरणा देती है, इसीलिए यह कविता महत्वपूर्ण मानी जाती है। दोस्तों, आज के इस कविता पाठ में यहीं पर रुकते हैं। आप लोगों को यह कविता पाठ कैसे लगा, इसकी प्रतिक्रिया आप लोग दे सकते हैं। कविता का पाठ करते समय मैंने अपनी अभिरुचि के अनुसार पाठ किया है। कल उठकर आप लोगों को यह कविता पढ़ते समय नए नए संदर्भ प्राप्त हो सकते हैं, नए अर्थ आपको मिल सकते हैं, तो आप लोग उन अर्थों को भी इस कविता के उत्तरों में लिख सकते हैं, इसके भावार्थ में लिख सकते हैं। ये आप सभी लोगों को व्यक्ति स्वातंत्र्य आप लोगों को दिया गया है। तो इस प्रकार आज के पाठ में हम लोग यहीं पर विदा लेते हैं और आप सभी लोगों से विनती है, आपको ये कविता पाठ कैसे लगा इसकी प्रतिक्रिया व्हाट्सएप पर दे सकते हैं, अथवा आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर कर हमें प्रेरणा दे सकते हैं कि हम लोग अगले पाठ करें। धन्यवाद। जय कर्मवीर।